ये देश विभिनिताओं का देश है यहाँ पे अलग-अलग लोग रहते हैं जिनके अलग-अलग परमपराएं हैं लेकिन कभी-कभी इन्हीं परमपराओं की आड़ में हमारी महिलाओं के साथ अभधरता होती है आप सोचिए जब किसी परमपरा की आड़ में किसी महिला को सो पुशर का शिकार होना पड़े तो उसको कैसा लगेगा प्रोफेसर रजनी मुर्मू ने इसी तरह की एक परंपरा के खिलाफ अपनी आवाज उठाई जिस परंपरा में महिलाओं के साथ अभधरता की जा रही थी लेकिन गलत को गलत कहना रजनी मुर्मू के लिए पर्व सोहराय पर की गई उनकी पोस्ट उन्होंने सोहराय पर्व में लड़कियों के साथ बढ़ती अश्लीलता पर सवाल उठाते हुए फेस्बूक पर पोस्ट लिखी थी इस पोस्ट की बात से ही आक्रोशित SP कॉलेज के आदिवासी चात्र चात्राओं ने उनके खिलाफ जंडा बुलंद कर दिया उनके खिलाफ प्रदर्शन हो रहे है इतना ही नहीं चात्रों के लिखित बयान पर दुमका नगर थाना में IT Act के तहत प्रोफेसर रजनी मुर्मू के विरुद प्रात्मी की दर्ज की प्रोफेसर रजनी मुर्मू ने हमेशा आदिवासी महिलाओं के साथ हो रहे अपराध और प्रतार्ना के खिलाफ आवाज उठाई है उनका मानना है कि इस कॉलेज में पहले से ही आदिवासी महिलाओं को प्रतारित किया जाता रहा है कभी चोरी के नाम पर किसी लड़की को पीटा जाता है और उसका वीडियो वाइरल कर दिया जाता है इसके साथ ही एक बार एक छात्रा को दोड़ा दोड़ा कर पीटा गया था अब रजनी ने उस परंपरा पर सवाल उठाए हैं जिसके नाम पर छात्राओं का शोशन किया जा रहा है दमूक नैक से खास बातचीत में रजनी मूर्म ने बताया कि पूरा मामला क्या है तो आदिवासी महिलाओं को ले करके मैं अक्सर फेस्बुक में पोस्ट लिखती रहती हूं तो साथ जन्वरी को मैंने एक पोस्ट लिखा था हमारे असंतालों का सबसे बड़ा पर होता है सोहराय तो सोहराय को ले करके यहां कॉलेज में छात्र जो है हॉस्टल के जो छात् कुराम में मैंने दो साल पहले पाटिस्पेट किया था तो उसमें मुझे जो खराब अनुभव हुए तड़ एक महिला होने के नाते उस अनुभव को मैंने फेस्बुक में पोस्ट किया था अपना सेर किया था कि महिलाओं के साथ यहां छेरशाड होती है और कुछ बच्च राज इंदर मुर्मु करके इन्होंने मेरे खिलाफ वहाँ कि दुंका नगर ठाना में मेरे खिलाफ एक सिकायत लिखी कि मैं समाज के खिलाब उनों के खिलाफ कोलेज के खिलाफ अब भदरटिपनी कर रही हो और इसके बाद वो लोग उन्होंने वहीं केमपस में ही पुलिस केमपस में ही एक वीडियो बनाई और एक न्यूज में चलवाया कि वो लोग मेरा सामाजिक बहिसकार करेंगे और मुझे नौकरी से भी बरखास्त करवाने के लिए वी सी मैम को के पास वो लोग धरना परदसन करेंगे उन्होंने ऐसा बयान दिया एक लोकल न्यूज में उन्होंने यह बयान दिया और उसी दिन रात में तीन नंबरों से कुछ लड़कों लड़कों ने मुझे फोन किया था और धंकी दीती कि आप यह पोस्ट डिलेट कर दो नहीं तो फिर आपके साथ बहुत बुरा और और रहल को से निथरी किया और पर है की सिल्दू कान भुल्बॉय यूनिवस्टी म Sarah Rudil सेपाँ कोलेज आते हैं जिसमें तो पांचों पीज में आधिवासी चात्रवावाज और वह मों यह चपर्त कर रहे हैं और 26 शात्रों को भड़का रहा है मेरे खिलाब कि हर कॉलेज में ताला लगा दिया जाएगा और मतलब जब तक हमको नौकरी से नहीं निकाला जाता है तो ये सारे लोग शंगठित हो रहे हैं कुछ छात्र लोग और मेरे खिलाब वो लोग वीसी मेंपर वाइस चांसलर पर लोग तरह से दबाव बनाने की कोशिश कर रहे हैं कि मुझे नौकरी से निकाल दिया जाए नहीं निकाला जाता है तो सारे कॉलेजों को कॉलेजों में ताला लगा दिया जाएगा ये उनका वाल है और कई थानों में मेरे खिलाब उन लोगों ने सिकायत दर्श करवाई है जैसे वो लोग बता रहे हैं कि पाकोड जीला में महिस्पूर ब्लॉक में और भी कई जीलों में उन लोगों ने मेरे खिलाब सिकायत दर्श किया और फेस्बुक में बस यहीं लिखा था कि लड़कियों के साथ छेर्षाड होती है उनके साथ अभधर बेवार होता है और उनको छाडियों की तरब कुछ लड़किये नसा करके वहां आते हैं और यहां का जो आयोजन समीति है चात्र जो आयोजित करते हैं वो इसीज को नजर प्रोफेसर रजनी मूर्मू को गलत को गलत कहने की सजा मिल रही है उन्हें लगातार धंकिया मिल रही है इन धंकियों के बीच में लगातार सोशल मीडिया पर उनके सहयोग में आवाज भी बुलन हो रही है लोग उनके खिलाफ हो रहे इस एक्षन के खिलाफ आवाज उठाने की मांग कर रहे है इन सभी के बीच सवाल बस इतना है कि आखिर कब तक इस परमपरा के नाम पर और प्रथा के नाम पर महलाओ के साथ अभधरता जारी रहेगी उमीद है कि परमपरा और प्रथा के नाम पर जारी इन कुरीतियों पर जल से जल लगाम लगेगी